साथ ले इन चुनाओं के नतीजों ने एक बात और साफ कर दी है कि यूपी की जन्ता को और मैं सभी ज्यानियों को कहता हूँ कि देश की भलाई के लिए अब पुरानी गिसी पिटी रेकॉर्ड छोड़के देरा ने सिरे से सोचना सुरू की इस देश के लिए बड़ी दुख की बात है मैं स्वयम बात दुख अनुबव करता था जब यह ज्यानी लोग यूपी की जन्ता को सिर्फ और सिर्फ जाती बात के तराजू से तोलते थे जाती बात की द्रस्टी से देखते थे मैं सबस्ता हूँ कि उत्तरपदेश के नागरिकों को जाती बात की बाड़ा बंदी में बात करके वे उन जातियों का अपमान करते थे उन नागरिकों का अपमान करते थे पूरे उत्तरपदेश का अपमान करते थे कुछ लोग ये कहकर यूपी को बद्दाम करते हैं कि यहां के चुनाव में तो जाती ही चलती है लेकिन भाय भनो उत्तर प्रदेश के लोगों ने दिखा दिया है 2014 के चुनाव नतीजे देखें 2017-2019 के नतीजे देखें और फिर बाइस में भी देख रहे हैं हर बार यूपी के लोगों ने सिर्फ और सिर्फ विकास बात की राजनीती को ही चुना रहे है यूपी के लोगों ने इन लोगों के ये सबक दिया है और ये सबक उनको सिखना होगा यूपी के गरीब से गरीब ध्यत्ति ने, यूपी में गाउं में रहने वाला वेक्ति हो पढ़ा लिखाओ या अनृपढ़ हो, यूपी के हर मद्दाता ने, हर नागरिक ने एक सबक दिया है कि जाती की गरिमा, जाती का मान देश को जोडने के लिए होना चाहिए देश को तोड़ने के लिए नहीं होना चाहिए और ये करके दिखाया है चार चार चुनावों मैं करके दिखाया है वैसे आज मैं ये भी कहूंगा कि 2019 के चुनाव नतीजों के बाद कुछ पॉलिटिकल ग्यानियों ने कहा था दोजार उन्नीस में जब लोग सबामें दुबारा जीत करके आए तो इस ग्यानियों ने कहा था कि पर इस दोजार उन्नीस के जीत में क्या है ये तो 2017 में ही तैय हो गई थी क्योंकि 2017 में युपी का रिजल्ट आया था मैं मानता हूं इस बार भी ये ज्यानी जुरूर कहने की हिम्मत करेंगे कि 2022 के नतीजों ने 2024 के नतीजे तैय कर दिये हैं